हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learning with Gautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो हम करने वाले हैं class 12th geography के यानी कि भूगोल के most important VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से ध्यानपूर्वक और लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से यानी कि जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से किसे कृषि का गहना कहा जाता है? तो कृषि का जो गहना है ये हरी खाद को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, याद रखिएगा। कृषि का गहना किसे कहा जाता है? तो हरी खाद को, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झूमी खेती जो है यह किस क्षेत्र में अधिक प्रचलित है? यहाँ पर झूम है या फिर झूमी आप बोल सकते हैं। झूमी खेती जो होते हैं जिसे कि हम स्थानांतरित कृषि भी कहते हैं, वह किस क्षेत्र में अधिक प्रचलित है? तो पूर्वोत्तर भारत में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। पूर्वोत्तर भारत में झूमी खेती जो है यह अधिक मात्रा में प्रचलित है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल भूमि क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत कृषि के अंतर्गत आता है? देखिए भारत में अगर कुल क्षेत्रफल भूमि जो है ये 100% है तो उसका कितना प्रतिशत कृषि के अंतर्गत आता है? 100% अगर मान लीजिए पूरा भारत का हिस्सा है तो इसका कितना प्रतिशत जो है जिसमें कि कृषि की, की जाती है? तो 43% यानी कि 43% ही भूमि है जिसमें कि भारत में कृषि की जाती है। समझ गए? ऑप्शन में इसका क्या होगा? तो ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से यानी कि जो चार ऑप्शन दिया हुआ है इसमें से कौन सी मिट्टी भारत में सर्वाधिक पाई जाती है? किस टाइप की जो मिट्टी होती है ये भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लाल मिट्टी या बलुई मिट्टी? तो जलोढ़ मिट्टी जो होती है ये भारत में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। और ये क्वेश्चन सेम जो क्वेश्चन है कई बार आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है, तो इसको अच्छे से याद ही रखिएगा कि जलोढ़ मिट्टी जो होती है ये भारत में सर्वाधिक क्षेत्रों में पाई जाती है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का कौन सा राज्य चाय उत्पादन में अग्रणी है, यानी कि सबसे आगे है? भारत में जितने भी राज्य है उसमें से कौन सा ऐसा राज्य है जो कि चाय के उत्पादन में सबसे अग्रणी है, आगे है? तो असम राज्य, यानी कि ऑप्शन में इसका बी हो जाएगा। असम जो है भारत में चाय के उत्पादन में अग्रणी राज्य है। अगला क्वेश्चन है, गंगा का डेल्टा किस राज्य में स्थित है? गंगा का जो डेल्टा है यह किस राज्य में स्थित है? तो पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है गंगा का डेल्टा। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ किस फसल को हुआ था? हरित क्रांति जो हुई थी एम एस स्वामीनाथन के द्वारा, भारत में अगर पूछे तो याद रखना है एम एस स्वामीनाथन के द्वारा हरित क्रांति किया गया था। इसका जो सर्वाधिक लाभ है यह किस फसल को हुआ था? तो गेहूं को हुआ था। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा नगर कोयला उद्योग के लिए प्रसिद्ध है? जोधपुर, कोलकाता, धनबाद और रांची। तो आपको पता ही होगा कि चारों राज्य में से कौन सा जो सॉरी कौन सा जो शहर है ये कोयला के लिए उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। कौन सा प्रसिद्ध है? तो धनबाद। ऑप्शन में इसका बी हो जाएगा। धनबाद क्या है? तो ये एक ऐसा शहर है, नगर है जो कि कोयला उद्योग के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है, प्रसिद्ध है। ऑप्शन में इसका सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक गेहूं उत्पादन करता है? ये भी एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, जबकि सिंपल सा क्वेश्चन है फिर भी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कई लोग हरियाणा या पंजाब भी लगा देते हैं, लेकिन याद रखना है आपको उत्तर प्रदेश जो है ये भारत में सबसे ज़्यादा गेहूँ उत्पादन करता है। ऑप्शन में इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य है? अब आपको पता ही होगा कि सबसे बड़ा राज्य जो भारत का है वो कौन सा है, तो उत्तर प्रदेश ही है। तो उत्तर प्रदेश अगर सबसे बड़ा राज्य है तो वहाँ पर जनसंख्या भी तो ज़्यादा ही होगी ना, तो ऑप्शन में इसका सी हो जाएगा। भारत का कौन सा राज्य सर्वाधिक जनसंख्या वाला है, तो उत्तर प्रदेश। और क्षेत्रफल के बारे में पूछे कि भारत का कौन सा राज्य है वो सबसे बड़ा क्षेत्रफल के मामले में, तो याद रखना है राजस्थान। ठीक है, राजस्थान जो है ये क्षेत्रफल के मामले में सबसे बड़ा राज्य है और जनसंख्या के मामले में उत्तर प्रदेश। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। और देखिए अगर आप लोग geography का गेस क्वेश्चन का पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वो भी ले सकते हैं। आपका जो भी सब्जेक्ट हो आर्ट्स में, इसी दस में से कोई आपका पाँच सब्जेक्ट होगा। आपका आर्ट्स में चाहे हिंदी हो, हिस्ट्री हो, geography, political, economics, music, home science, sociology, psychology या इकोनॉमिक्स, इसी दस में से कोई पाँच सब्जेक्ट होगा। तो इस पाँचों सब्जेक्ट का जो गेस क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ये आप ले सकते हैं। इसको अगर आप लोग पढ़ लेते हैं, इसके बाद आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना कोई गेस पेपर, ना कोई क्वेश्चन बैंक। क्वेश्चन बैंक भी नहीं पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, वो इसलिए क्योंकि आपको इसमें क्वेश्चन बैंक का भी क्वेश्चन रहेगा। देख-, देखिए बताते हैं इसमें आपको जैसे कि क्या क्या मिलेगा। जैसे अगर geography की बात करें तो geography में आपके दो सेक्शन है, दोनों पार्ट के जितने भी chapter wise important objective question है, जितने भी चैप्टर है आपके geography में, दोनों सेक्शन मिला करके दो पार्ट में आपका geography है, एक फिजिकल एक ह्यूमन, तो दोनों के जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है चैप्टर वाइज वो सारा क्वेश्चन इस पीडीएफ में ऐड कर दिया, जिसमें एक हज़ार के करीब जो क्वेश्चन है। इतना आपको करना ही पड़ेगा। अगर आप लोग सोचते हैं कि आपके एग्जाम में सत्तर क्वेश्चन रहेगा और अब दो सौ या तीन सौ क्वेश्चन कर लेते हैं, उससे आपके एग्जाम में सारे क्वेश्चन बन जाएंगे, तो ऐसा नहीं होने वाला, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि कोई आप दो तीन क्वेश्चन पढ़े और उसमें से कोई एक आ ही जाए, तो ऐसा तो होता नहीं है। तो इतना क्वेश्चन अगर आप लोग अच्छे से कर लेते हैं और इसमें कोई ज़्यादा आपको लगेगा नहीं मेहनत, अगर रोज़ आप दस पंद्रह करके क्वेश्चन भी कंप्लीट करते हैं फिर भी आपके एग्जाम्स आने से बहुत दिन पहले तक ही आपका क्या होगा, सारा जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाएगा। इतना क्वेश्चन अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं, एक हज़ार से भी ज़्यादा ही क्वेश्चन है, एक हज़ार दस या पंद्रह क्वेश्चन है, तो आपको एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटने वाले और इसके बाहर से तो एक भी क्वेश्चन नहीं आएगा, फिक्स है। और उसके बाद आपको मिलेगा लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, इसमें भी जो है प्रश्नों की संख्या सौ से ज़्यादा ही रहेगी। आपके एग्जाम में आपको पता ही है लघु उत्तरीय प्रश्न आएगा और दीर्घ उत्तरीय दोनों प्रश्न आएंगे, यानी कि दो नंबर और पाँच नंबर वाले प्रश्न आएंगे। तो इसमें भी लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हर एक चैप्टर के जो भी प्रश्न आपके एग्जाम में बन सकते थे, इंपॉर्टेंट थे, सारा प्रश्न इसमें ऐड कर दिया गया। अगर ये दो कर लेते हैं ना तो इसके बाद आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप लोग अपने जो यहाँ पर Objective Question करेंगे, इस Objective Question को अपने आप को खुद को वेरीफाई करने के लिए कि हमसे क्वेश्चन एग्जाम में बनेगा कि नहीं, तो आप लोग पिछला क्वेश्चन इस साल का जो क्वेश्चन होगा वो भी आपको दे रहे हैं, जो कि दो हज़ार से लेकर के 2024 तक पिछले 11 साल में जितने भी Objective Question पूछे गए ये सारा यहाँ पर आपको दे रहे हैं, एक ही पीडीएफ में रहेगा। इसको देख करके इसको बना करके खुद को चेक कर सकते हैं कि इस क्वेश्चन बनता है कि नहीं। तो सारा क्वेश्चन जो है यहीं से आपका बन जाएगा। बस ये तीन पीडीएफ को अगर आप लोग अच्छे से कर लेंगे geography आपका यहीं से कंप्लीट हो जाएगा। और सिर्फ आपको geography का नहीं दे रहे हैं, चाहे आपका हिस्ट्री हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, क्योंकि ये सब सब्जेक्ट सबका होता ही है, या आर्ट्स में आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, इसी 10 में से कोई 5 होगा, इस पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ मिल जाएगा और सब कुछ इसमें मिल जाएगा। चाहे आप जैसे अगर आप बात करें आपका म्यूजिक होगा तो म्यूजिक में आपको ये 3 मिल जाएगा, यानी कि अगर आपका टोटल 5 सब्जेक्ट होगा तो 15 से बीस, अ, 17 पीडीएफ आपको मिलेगा। इस 15 से 17 पीडीएफ को अगर आप लोग अच्छे से कर लेते हैं, जैसे इंग्लिश में आपको स्टोरी ऑफ इंग्लिश का भी मिल रहा है, उसका सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों मिल रहा है। इस तरह से अगर आप ये 15 और 17 पीडीएफ को कर लेते हैं तो आपसे एग्जाम में एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा। अब इस बात करें तो ये तो समझ गए कि इसमें आपको क्या क्या रहेगा। अब लेना कैसे इस पीडीएफ को, तो ये देखिए, इसके लिए केवल और केवल आपको पचास रुपये पे करना है और पचास रुपये में आपको पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ मिल जाएगा। ये नंबर है seven nine zero three eight two zero eight nine one. इस नंबर पे आप लोग फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम किसी भी माध्यम से ओनली पचास रुपये पे कर दीजिएगा और इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसी नंबर से व्हाट्सएप है, उस व्हाट्सएप पे आपको स्क्रीनशॉट भेज देना। और जो भी आपका पांच सब्जेक्ट हो, चाहे वो geography हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, सोशोलॉजी, इकोनॉमिक्स, जो भी पांच सब्जेक्ट हो वो पांचों सब्जेक्ट का नाम मैसेज कर दीजिएगा। और आपको जो पीडीएफ है वो व्हाट्सएप पे मिल जाएगा, कहीं से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, किसी ऐप पर जाने की जरूरत नहीं है। ये जो व्हाट्सएप नंबर आपका रहेगा उसी व्हाट्सएप नंबर पे पांचों पीडीएफ मिल जाएगा, पांचों सब्जेक्ट का पीडीएफ मिल जाएगा। और इसको पढ़ करके आप लोग बहुत ही कम समय में और बहुत ही बढ़िया तरीके से अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। और इसको करने के बाद आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे। अब अगला क्वेश्चन था हमारा, निम्नलिखित में से किसे काला सोना कहा जाता है? काला सोना किसे कहा जाता है? तो कोयला को कहा जाता है काला सोना। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा, हरित क्रांति का प्रमुख उद्देश्य क्या था? हरित क्रांति जो हुआ था इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो इसका प्रमुख उद्देश्य था खाद्यान्न उत्पादन को बढ़ाना, यानी कि खाने पीने वाली जो जैसे जितने भी चीज़ें थे, जैसे गेहूं, मक्का, अनाज जितने थे, इसके उत्पादन को बढ़ाना हरित क्रांति का प्रमुख उद्देश्य था। ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा इसका फायदा किस फसल को हुआ था? तो गेहूँ को हुआ था। अगला क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मेट्रोपॉलिटन शहर कौन सा नहीं है? मेट्रोपॉलिटन शहर कौन सा नहीं, कि ऐसा कौन सा शहर है जिस शहर, चार शहर में सबको बताना है जिसमें कि अभी तक, अ, जो है मेट्रो नहीं चली है। तो दिल्ली में मेट्रो चलती है, मुंबई में भी चलती है, चेन्नई में भी चलती है और पटना में अभी तक, अ, काम चालू चालू है लेकिन अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। तो याद रखिएगा मेट्रोपॉलिटन शहर कौन सी नहीं है चार ऑप्शन में से, तो पटना में अभी काम चल रहा है लेकिन इसमें भी हो ही जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में लौह अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो भारत में लौह अयस्क का जो सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है वो उड़ीसा है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। उड़ीसा की राजधानी अगर पूछ ले आपसे एग्जाम में तो याद रखिएगा भुवनेश्वर होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाने वाला उर्वरक कौन सा है? यानी कि खाद जिसे हम कहते हैं वो उर्वरक कौन सा है जिसे कि भारत में सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है? इसका आंसर भी आप कई लोगों को पता ही होगा, यूरिया को हर एक फसल में दिया ही जाता है। यूरिया जो है ऐसा खाद है, उर्वरक है जिसका कि भारत में सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा, पृथ्वी पर जल का कुल भाग कितना है? यानी पृथ्वी पर जो कितना प्रतिशत केवल पानी है। अगर मान लेते हैं कि 100% आपका ये भूमि क्षेत्र है, ठीक है, पूरा पृथ्वी जो है 100% है, तो इसमें से कितना प्रतिशत पर केवल पानी ही है? तो 71% पर, 71% जो भूभाग है उस पर केवल और केवल पानी ही है। तो सोच सकते हैं कितना पानी होगा, हम लोग केवल 29% जो भूभाग है बचा हुआ उसी पर ही रहते हैं। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। पृथ्वी का जो कुल भाग है उसका 71% जो भाग है उस पर केवल पानी ही है। अगला क्वेश्चन है हमारा, मानसून के दौरान भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा कहाँ होती है? भारत में मानसून के दौरान सबसे ज़्यादा जो वर्षा है वो मेघालय में होती है। मेघालय में अधिकतर समय वर्षा ही होती रहती है। सबसे जो गीला कह सकते हैं वेट पैलेस जो है वो मेघालय ही है। ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राज्य सात बहनों का हिस्सा नहीं है? सात बहनों जो, जो सात बहन का है उनका हिस्सा कौन कौन है तो देख लेते हैं। त्रिपुरा तो है ही, मणिपुर भी है ही, मिजोरम है ही, सिक्किम जो है ये नहीं है सात बहनों का हिस्सा। ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं और अगला क्वेश्चन है हमारा, भारत में बांधों का सबसे बड़ा लाभ क्या है? भारत में जितने भी डैम है, बांध है, उसका लाभ क्या होता है, उसका बेनिफिट क्या होता है? तो पहला तो बेनिफिट होता है कि उससे सिंचाई में मदद मिलती है, और दूसरा होता है जल विद्युत, यानी कि बिजली के द्वारा जो सॉरी जल के द्वारा जो बिजली उत्पन्न की जाती है उसमें मदद मिलती है। तो भारत में बांध यानी डैम जो है उसका लाभ क्या होता है, फायदा क्या होता है? तो सिंचाई करने में फायदा होता है और जल विद्युत यानी कि पानी से जो बिजली उत्पन्न की जाती है उसमें मदद मिलती है, उससे लाभ मिलती है। ऑप्शन में इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा वनस्पति क्षेत्र पश्चिमी घाटों में पाया जाता है? कौन सा वनस्पति क्षेत्र जो है ये पश्चिमी घाटों में पाया जाता है? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ये जो है ये पश्चिमी घाटों में पाया जाता है वनस्पति क्षेत्र। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे लंबा नदी तंत्र कौन सा है? भारत का सबसे लंबा नदी कौन सा है? तो सबको पता होगा गंगा जो है भारत का सबसे लंबा नदी तंत्र है। ऑप्शन में इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक चाय उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? चार ऑप्शन दिया हुआ, इसमें से आपको बताना है कि भारत में सबसे ज़्यादा अधिक जो चाय का उत्पादन है वो कौन सा राज्य करता है? तो असम करता है। ऑप्शन में इसका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सा शहर झीलों का शहर कहा जाता है? झीलों का जो शहर है किस शहर को कहा जाता है? तो उदयपुर जो शहर है इसको झीलों का शहर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। याद रखना है, झीलों का शहर किसे कहा जाता है? तो उदयपुर जो है इसको झीलों का शहर कहा जाता है। उदयपुर किस राज्य में है? तो उदयपुर जो है ये राजस्थान में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी नदी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है? दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी जो है वो कौन सी नदी है? चार नदी का नाम दिया है, इसमें से आपको बताना है। तो गोदावरी नदी जो है ये जो है ये गोदावरी नदी ये सबसे दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक बाजरा उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में सबसे अधिक बाजरा का जो उत्पादन है यह किस राज्य में होता है? तो राजस्थान में होता है भारत में सबसे अधिक बाजरा का उत्पादन। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? तो ए हो जाएगा। राजस्थान राज्य में सबसे अधिक बाजरा का उत्पादन किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मृदा अपरदन को रोकने के लिए कौन सी विधि सबसे उपयुक्त है? मृदा अपरदन को रोकने के लिए कौन सी जो विधि है, चार ऑप्शन आपको बताना है, वो सबसे ज़्यादा अच्छी है, उपयुक्त है। तो वृक्षारोपण, यानी वृक्षारोपण करेंगे, पेड़ों को लगाएंगे, उससे मृदा अपरदन रोकने में हमें सहायता हो मिलेगी, ठीक है। उपयुक्त ये सबसे अच्छी विधि है वृक्षारोपण, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? चार ऑप्शन में से आपको बताना है, तो सबको पता होगा, कई बार आप लोग पढ़ चुके होंगे, टेंथ में भी ये क्वेश्चन रहा होगा कि सुंदरबन डेल्टा जो है भारत का सबसे बड़ा डेल्टा है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, गंगा का उद्गम स्थल कहाँ है? गंगा का जो उद्गम स्थल है ये कहाँ से होता है? तो गंगोत्री ग्लेशियर से गंगा का उद्गम स्थल है, यानी क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा बी, गंगा का उद्गम स्थल गंगोत्री ग्लेशियर है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, कौन सी नदी पश्चिम से पूर्व की ओर बहती है? वो कौन सी नदी है जो कि पश्चिम से लेकर के पूर्व की ओर बहती है? तो नर्मदा नदी जो है ये पश्चिम से लेकर के पूर्व की ओर बहती है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में मानसून का प्रभाव किस पर निर्भर करता है? भारत में जो मानसून का प्रभाव है ये किस पर प्रभाव, किस पर निर्भर करता है? तो ये वायु दाब पर। किस पर? तो वायु दाब पर निर्भर करता है भारत में मानसून प्रभाव, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं, इकतीस नंबर क्वेश्चन, और इकतीस नंबर क्वेश्चन है हमारा, भारत में सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, और ये कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, तो याद ही रखेंगे कि भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है, तो कुंचिल है, ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, उड़ीसा में कौन सी खाड़ी स्थित है? उड़ीसा में कौन सी खाड़ी स्थित है? तो पता ही होगा, बंगाल की खाड़ी स्थित है उड़ीसा में, ऑप्शन नंबर इसका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, सबसे बड़ी झील कौन सी है? चार झील का नाम दिया हुआ है, चिल्का झील, कुलूर झील, सांबर झील, कोलूरू झील। इस चारों झील में से सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो इसमें से ऑप्शन हो जाएगा इसका ए, चिल्का झील जो है ये सबसे बड़ी झील है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा तो चौंतीस नंबर, भारत में रेशम उत्पादन का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? भारत में रेशम के उत्पादन करने में सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो कर्नाटक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। कर्नाटक राज्य है ये भारत में रेशम के उत्पादन करने में सबसे बड़ा राज्य है, ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा। और आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा पर्वत श्रेणी उत्तर दक्षिण दिशा में फैला हुआ है? कौन सा जो पर्वत श्रेणी है ये उत्तर दक्षिण दिशा में फैला हुआ है? तो अरावली श्रेणी, अरावली श्रेणी जो है ये उत्तर दक्षिण दिशा में फैला हुआ है, ऑप्शन में इसका ए हो जाएगा।
इसी के साथ वीडियो पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा, ठीक है। और ऊपर जो आपको पीडीएफ के बारे में बताएं जिसमें कि गेस क्वेश्चन रहेगा उसको जरूर ले लीजिएगा और उसको अच्छे से कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद आपको कहीं कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, गेस पेपर भी पढ़ने की जरूरत नहीं है। वैसे भी गेस पेपर में कई सारा क्वेश्चन का जो आंसर आता है वो गलत दिया रहता है और उसमें क्या रहता है, किताबी भाषा में आंसर को दिया रहता है। लेकिन जो आपको गेस क्वेश्चन मिलेगा उसमें जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर रहेगा वो सिंपल लैंग्वेज में रहेगा ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाएँ। और उसको उतना कर लेने के बाद आपको कुछ भी करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।